आजी बाटिया जी काहें ठीक है सब मैं आपका बेट करता हूँ क्योंकि बाटिया जी बिजी थे तो मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ी पेट पूजा की जाए आखे ढूब भी बहुत लगी थी मैंने पास की एक मिठाई की दुकान से पांच लड़ू पैक कर आए आखे लड़ू मुझे पसंद जो है उस दिन बहुत गर्मी थी और मैं काफी थका हुआ था मैंने सोचा क्यों ना च्छाओं में बैठके थोड़ा आराम किया जाए मैंने अपने एरफोंस लगाए और नॉवल पढ़नी शुरू करती और तब ही एक शक्स मेरे बगल में आके बैठ गया जो मुझे थोड़ा सा आजीव लगा था ख्यार छोड़ो मैं फिर से अपनी नॉवल पढ़ने में बिजी हो गया कुछ दिर बाद मैंने देखा कि वो शक्स बिना मेरी इजासत के मेरा लड़ू उठाके खा रहा था मुझे बहुत अजीव लगा और मैंने भी लड़ू उठाया और खाना शुरू कर दिया मुझे ये काफी अजीव लग रहा था ये क्या फिर से अब मुझे और तेज़ गुस्सा आया अखिर कोई बिना मेरी इजासत के मेरा लड़ू कैसे खा सकता है मैंने भी एक लड़ू उठाया और खाना शुरू कर दिया मुझे बहुत अजीव लग रहा था और साथ ये साथ बहुत गुस्सा आ रहा था ख्यार में सब कुछ भूल के फिर से अपनी नावल पढ़ने लगा और तब ही वो शक्स अचानक से उठा उसने वो बचा हुआ अखिर लड़ू उठाया और आधा मुझे दिया आधा खुद खा गया मानो वो मुझे पे कोई ऐसान कर रहा हूँ मुझे ये देख के बहुत तेज गुस्सा आ रहा था लेकिन मैं समझनी पा रहा था आखिर मैं करूं तो क्या करूं मुझे लगा मुझे अब चलना चाहिए ये क्या ये लड़ू का पैकेट टमेरा था इसका मतलब अब तक मैं उस शक्स के लड़ू खा रहा था और उसने मुझे एक बार भी टोका तक नहीं आज मुझे एक सीख मिली थी कि शायद पैसों में मैं उससे बढ़ा था लेकिन दिल उसका बढ़ा था कर दो कर दो कर दो कर दो